हलो दोस्तो नमस्कार आपका सवागत है हमारे यूट्वब चैनल में दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं कि जानवर की आक से पानी आ रहा है कीचड़ आ रहा है आपके गाय भैस के आखो से तो दोस्तो आप उसका देशी टीटमेंट किस प्रकार से कर सकते हो तो सबसे पहले दोस्तो उसके हम क्या यूज करेंगे, क्या यूज करना हमको चाहिए, तो सबसे पहले आप जान जाओ, हम सबके घर एक तेल रहता है, जिस तेल का नाम होता है रहात रूँ, दोस्तो यह एक ठंड़ा तेल है, ठंड़े तेल को हम अपने सीर के उपर रखते हैं, और हम अपने यूज में लेते हैं, तो दोस्तो आपको वही तेल लेना है, तेल लेने के बाद आपको क्या करना है, मैं पूरी जानकारे दूँगा, दोस्तो आपको एक नीड़ी लेना है, नीड़ी लेना है, दस एमेल की लेना है, या पांच एमेल की लेना है और दवा को एक छोटे से बर्तर में रख लेना है रखने के बात क्या करना पड़ेगा आपको एक आख में डालने के लिए एक एमेल एक से डेड़ एमेल तक दवा लेनी पड़ेगी लेने के बात क्या करना पड़ेगा जिस आख से गाय के आप भै जो अंदर की पूरी गंदगी रहती है जो पूरे बैक्टरिया रहते हैं उनको मार देती है यह एक ठंडी दवा होती है इससे पसुक की आख में किसी प्रकार की हानी किसी प्रकार का नुकसान नहीं होता है बलकि पसुक की अगर आख में कोई और भी दिक्कत है जैसे कि पसु को कम दिखाई देता हो, अंदर आख white हो गया हो, और कुछ चाले पड़ गए हो, अंदर दाग हो गया हो, सब का सब धीरे धीरे सही कर देगा, उसके साथ ऐसे चला आख में कुछ चला जाता है, वो आख में कुछ चुबने लगता है, तो दोस्तो इसके साथ ये तेल ये भी काम करता है कि उसकी आख का चुभन दूड करेगा आख में जलन हो रही है वो अभी सही कर देगा तो यह एक इस तेल का नाम आप फिर जान जाओ इस तेल का नाम है राहत रूख दोस्तो राहत रूख तेल की कीमत एक प्रकार से देखा याई तो कुछ भी नहीं है क्योंकि दोस्तों हम human लोग रहात्रोग का तियल यूज करते हैं तो यूज करते हैं यानि हम लोग about मेडिकल से करते हैं आप अपने काम से एनीमल का भी काम हो जाता है। इस परकार से आपके घर सर भी जिलने थिलय उज़गते हैं. अगर उनके आख में पानी नहीं आ रहा है, कीचर नहीं आ रहा है, फिर भी आप इस दवा को यूज कर सकते हो, इससे किसी भी प्रकार के हानी नहीं होगी दोस्तों इसी प्रकार से और भी वीडियो दिखने के लिए प्लीज आप हमारे यूटूब चले को सब्सक्राइब जरूर करने हैं